Homefoodisgood.
Hello friends, welcome back to my YouTube channel Homefoodisgood. तो मैंने यहाँ पे पाँच पाँच सौ ग्राम के तीन पैकेट लिए हैं मोटी लाल मिर्च के। जी हाँ, आज हम बनाने वाले हैं मोटी लाल मिर्ची से गार्लिक सॉस, जो कि आप पास्ता में भी यूज़ कर सकते हैं, आप मोमोज़ के साथ भी खा सकते हैं, पकौड़ों के साथ भी खा सकते हैं, किसी के साथ भी खा सकते हैं, स्टर फ्राई वेजिटेबल्स बना के भी खा सकते हैं। मैंने अच्छे से उन्हें धो के, सुखा के, काट के इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक बड़ा कप भर के सिरके का और इसको आधे घंटे के लिए भिगो के रख दिया है। उतनी देर में मैंने 100 ग्राम लहसुन लिया है। 100 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा था तो 100 ग्राम लहसुन ले लिया है। उसको मैंने चॉपर में डाल के अच्छे से चॉप कर लिया है बारीक। आपके पास अगर चॉपर नहीं है तो आप उसको दरदरा सा कूट भी सकते हैं कूटनी में, या फिर आप घिया कस भी कर सकते हैं। इट्स टोटली योर चॉइस. तो बस उसके बाद मैंने मिक्सी में इसको डाल दिया। मिक्सी में डाल के इसको अच्छे से जो आधा घंटा मिर्चें रखी थी उनकी प्यूरी बना ली। उसमें एक हरी मिर्च थी जो सिरके में से निकली थी, वो मैंने डाल दी, मैंने निकाली नहीं। तो बस उसकी प्यूरी बनाई और फिर उसके बाद मैंने एक कढ़ाई ली, उसके अंदर मैंने डाल दिया थोड़ा सा ऑयल और फिर उसके बाद मैंने अपना गार्लिक डाल दिया और उसको मैंने तब तक अच्छे से भुना जब तक इसकी कच्ची महक नहीं चली जाए। जब तक कच्ची महक होती है ना तो वो क्या होता है, खाने में आपको स्वाद में आती है। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया तो कच्ची महक जा चुकी थी। तो बस उसके बाद जो मैंने प्यूरी बनाई थी वो मैंने डाल दी और इसको मैंने मीडियम फ्लेम पे पाँच सात मिनट के लिए पकाया अच्छे से। पकाने के बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया डेढ़ चम्मच भर के देगी मिर्च का, बड़ा वाला डेढ़ चम्मच भर के देगी मिर्च का डाल दिया। अच्छे से फिर इसको एक स्टर दे दिया, मिक्स करा और फिर उसके बाद इसके अंदर मैंने डाला दो चम्मच भर भर के केचप के, टोमेटो केचप के डाले मैंने। और फिर उसके बाद मैंने बिल्कुल थोड़ा सा एक फ्लेवर के लिए थोड़ा सा मैंने सोया सॉस डाला और दो चम्मच मैंने चीनी डाली और फिर इसको अच्छे से एक मिक्स दिया। आप देख सकते हैं थोड़ा सा कलर देने के लिए मैंने सोया सॉस डाली थी और इसको हमने कम से कम दस मिनट के लिए पकाना है और फिर उसके बाद ठंडा करके हमने जार में स्टोर कर देना है। ये चटनी आप एक महीने के लिए फ्रिज में रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। आप इसको स्टर फ्राई वेजिटेबल्स में डाल के बना के खाइए, सूप में डाल के पिए, या फिर आप कुछ भी बनाते हैं पास्ता वगैरह आप बना के खाइए। कांच की बर्नी में रखी बिल्कुल ख़राब नहीं होती। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो please like and subscribe my channel.